Hey guys, good morning to all, myself Abhinesh Singh और स्वागत है आप सभी का adda247 पे। So very warm good evening, good morning to all. मुझे भी देखिए गुड इवनिंग कहने की आदत पड़ गई है। सो, देखिए आज तो आप लोग पहले आ गए, मैं भी बिल्कुल टाइम से आया हूँ। Morning Pallavi, morning Shweta, morning Ganesh. शिक्षक एक मोमबत्ती के समान होते जो स्वयं जलकर विद्यार्थी। Thanks a lot, तहे दिल से शुक्रिया गणेश आपका इतना प्यार और इतना सम्मान देने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो चलिए गाइज फटाफट से सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए, जिससे हम यहाँ पे जो धमाकेदार शुरुआत है उसको स्टार्ट करें, that is your selection series. ठीक है, चलिए फटाफट से सारे लोग एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। बाकी जो लोग रह गए हैं भूले भटके वो भी जल्दी से फटाफट से आ जाइएगा। और जो सेशन है मैं उसको स्टार्ट करने जा रहा हूँ। तो गाइज देखिए इधर उधर की बातें ना करते हुए सीधा स्टार्ट करते हैं सेशन को, because time बहुत कम है और टाइम की अपनी इंपॉर्टेंस है। चलिए तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने लगा दिया है मैंने, बताइए क्या होगा इसका right answer. The most dangerous fault in alternator. आज का जो टॉपिक रहेगा पावर सिस्टम का वो रहेगा स्विच गियर एंड प्रोटेक्शन का। मॉर्निंग सोहिनी, मॉर्निंग प्रमोद। चलिए तो फटाफट से यहाँ पे स्टार्ट हो जाइएगा और सबसे पहले क्या करना है, सेशन को लाइक और शेयर करना है। ठीक है, अभिमन्यु गुड मॉर्निंग अभिमन्यु। चलो फटाफट से बताइए यहाँ पे क्या राइट ऑप्शन होगा क्वेश्चन नंबर वन का, the most dangerous fault in in an alternator. यहाँ पे ध्यान से देखो और आंसर बताइए। ये जो क्वेश्चन है आपका एमपी JE में आ चुका है। चलिए बताइए क्या होगा राइट क्वेश्चन, सॉरी क्या होगा राइट आंसर, फटाफट से बताइए यहाँ पे the most dangerous fault. Morning Durga, फटाफट से बताइए क्या राइट आंसर होगा। Most dangerous fault in a alternator कौन सा होगा आपके हिसाब से? देखो failure of field, stator winding field fault और failure of prime mover and unbalance loading. वैसे तो देखो फॉल्ट uh, कोई भी अच्छा नहीं होता, ये सारे के सारे जो फॉल्ट हैं आपके ये क्या करेंगे, एकदम आके घमासान ही मचाएंगे, है ना। तो घमासान में भी एक होता है महाघमासान, कहते हैं ना कि जैसे क्लास में कुछ स्टूडेंट्स होते हैं ना कैटेगरी, अब आप लोग समझ ही गए होंगे, आगे मैं आगे नहीं बोलूँगा। तो यहाँ पे देखिए जो failure of field not on so much issue, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है आपका, तो ये भी आपका एक इशू है। स्टेटर वाइंडिंग फॉल्ट, क्योंकि स्टेटर पे क्या होता है आपका वोल्टेज डेवलप्ड होता है, आपका वोल्टेज डेवलप्ड, वोल्टेज डेवलप्ड होगा that is armature winding. अब यहाँ पे जनरली इंडिया में 11 केवी पे वोल्टेज आपका जनरेट किया जाता है, तो ऑब्वियसली सबसे जो हाई फॉल्ट का डेंजरस होगा वो किस पर रहेगा, स्टेटर वाइंडिंग पे होगा। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाओ फटाफट से मेरे भाई। Failure of when failure of prime mover takes place the alternator, बताइए क्या होगा। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है यहाँ पे, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है, फटाफट से आंसर बताइए क्या होगा।
तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू का क्या आंसर होगा? क्वेश्चन नंबर वन आ, साथ में लिखते चलोगे वन और टू लाइक दिस, है ना। और यहाँ पे अपने काउंट करते रहना, लास्ट में हम लोग टॉपर को भी डिफाइन करेंगे आज, topper topper of the day. तो अपने जो क्वेश्चन है वो काउंट करते रहना, लास्ट में ईमानदारी के साथ में बताना, ठीक है। कोई बात नहीं, फर्स्ट बार में ढेर हो गया, कोई बात नहीं पल्लवी, हौसले आपके बुलंद होने चाहिए इस शो के। क्या पता आगे के जो आने वाले सारे क्वेश्चन है वो आपके एकदम राइट हो, who never know, you never know, है ना। तो इस तरीके से कभी भी लाइफ में अगर पहला स्टेप हमारा अनसक्सेसफुल होता है, इट डजेंट मीन दैट कि आगे की जर्नी भी आपकी अनसक्सेसफुल होगी, ओके। चलिए, तो यहाँ पे मोहित ने ऑप्शन डी बताया। मोहित इसका बता रहे हैं ना क्वेश्चन नंबर टू का, अपने अपने काउंट करते रहना कितने सही कितने गलत, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे पल्लवी और सोहिनी ऑप्शन डी बता रहे हैं। तो प्राइम मूवर फेल्स, तो यहाँ पे देखिए क्या होगा, जब आपका प्राइम मूवर फेल हो जाएगा लाइक दिस, यहाँ पे देखो ये अल्टरनेटर है आपका, दिस इज योर अल्टरनेटर, ठीक है। और ये जो अल्टरनेटर है यहाँ पे कोई भी लोड है ना, लोड को पावर सप्लाई कर रहा है आपका लोड। अब ऑब्वियसली जो अल्टरनेटर है इसको रोटेट करने के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, प्राइम मूवर यूज करेंगे, है ना, प्राइम मूवर यूज करेंगे, प्राइम मूवर। अब मान लीजिए प्राइम मूवर खुद ही फेल हो गया, अब क्या होगा, प्राइम मूवर जब खुद ही फेल हो गया तो अब जब प्राइम मूवर यहाँ पे रोटेट करना बंद हो जाएगा, अब देखो ये जो अल्टरनेटर है ना, अल्टरनेटर प्राइम मूवर से कनेक्टेड है, इमीडिएटली यहाँ पे अगर पैरेलल में एक और अल्टरनेटर कनेक्टेड है तो इससे क्या करेगा, पावर को ड्रॉ करेगा, दैट इज करंट को ड्रॉ करेगा। और ये जो प्राइम मूवर अब कैसे काम करेगा, एज ए लोड की तरह काम करेगा। तो यहाँ पे जनरेटर कैसे काम करेगा, run as a synchronous motor की तरह काम करेगा। So option A is the right option. चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री पे आ जाओ फटाफट से। The most important stator winding fault in an alternator. Question आज ज़्यादा है तो मैं आपके कमेंट प्रॉपरली नहीं ले पाऊंगा, ठीक है, लेकिन आप लोग काउंट करते रहना, तो मैं लास्ट में आज बताऊंगा कि भाई आप में से कौन टॉप कर रहा है, ठीक है। तो प्रखर, प्रखर नमस्ते, खुश रहो भाई प्रखर, नमस्ते नमस्ते। तो प्रखर ने ऑप्शन आते ही यहाँ पे धमाकेदार शुरुआत करते हुए बी ऑप्शन बताया है, the most important stator winding for. ये स्टेटर वाइंडिंग बड़ा पीछा नहीं छोड़ता है, क्यों? क्योंकि stator that is armature winding को कैरी करता है और आर्मेचर वाइंडिंग पे क्या होता है, वोल्टेज डेवलप्ड होता है। तो जहां जितना ज़्यादा आपका क्या रहेगा, वोल्टेज डेवलप्ड होगा, उतना ही ज़्यादा क्या होगा, वहां पे इंसुलेशन की जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे पल्लवी ने ऑप्शन सी बताया है थर्ड का। और भाई इतने लोग देख रहे हैं यार, पहले एक बार फटाफट से ना प्यार से सेशन को लाइक कर दीजिएगा।
चलिए बताइए फटाफट से क्या होगा right option. The most important stator winding fault in an alternator. तो यहाँ पे देखिए ये इनडायरेक्टली क्या कह रहा है कि जो फॉल्ट है ना, fault at generator terminal, generator terminal. अब आपको पता है कि वैसे अगर बात की जाए इन जनरल तो जो मोस्ट सीवियर फॉल्ट है वो कौन सा हमारा थ्री फेज फॉल्ट है। लेकिन जब फॉल्ट हमारा कहाँ पर हो, जनरेटर टर्मिनल पे हो, तब आपका जो एलजी फॉल्ट है आपका that is line to ground fault is greater than the three phase fault. तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, fault between phase and ground. तो A option is the right option. तो यहाँ पे ए ऑप्शन किसने दिया है, किसी ने भी ए ऑप्शन नहीं दिया है। बड़ी गजब की बात है, यहाँ पे सब लोगों ने धड़ाम धड़ाम option B, A, B, C ये डाल रखे हैं, ठीक है। लाइन टू ग्राउंड फॉल्ट है ना, देखो यहाँ पे सबसे ज़्यादा सीवियर कौन होता है in general, line to ground, उसके बाद कौन सा होता है आपका लाइन टू लाइन, उसके बाद कौन सा होता है डबल लाइन टू ग्राउंड। और अगर जनरेटर टर्मिनल पे नहीं है तो कौन सा होगा हमारा three phase fault in general. So option is the right option. एक तरफ से गलत हुए हो, महा घनघोर गलती की है, मतलब एक के पीछे कि आप कुएं में गिरोगे तो हम भी गिरेंगे, हम क्यों जीवित रहें, आज तो ये हाल हो गया। कोई बात नहीं है, बाहर निकल के आओ और अपना अपना रास्ता खुद बनाओ। चलो क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर बताइए। The earth fault current is generally dot then the short circuit. बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है और बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, ये आपका JE में आ चुका है। तो फटाफट से यहाँ पे देर ना करते हुए आंसर का गर्दा उड़ा दो, झुकने का नहीं है ना, फायर फ्लावर नहीं फायर बन के चलना है। <laughs> कोई बात नहीं है, पाप धुल जाएंगे। बताइए क्वेश्चन नंबर फोर्थ का क्या ऑप्शन होगा। द अर्थ फॉल्ट करंट, यानी कि जो अर्थ फॉल्ट में करंट आता है, जो अर्थ होता है ना आपका अर्थ है ना, उसमें जो करंट है आपका और शॉर्ट सर्किट करंट, क्या राइट ऑप्शन होगा बताइए फटाफट से। अरे तुम लोग बस रोने लग जाओ पहले, अभी इस पर फोकस करो। तो यहाँ पे अभिमन्यु ने ऑप्शन ए बताया है, गणेश ने ऑप्शन बी बताया है, बाकी सारे लोग क्या कह रहे हैं जल्दी से आंसर बताइए यहाँ पे क्या होगा। तो पिपलेश ने ऑप्शन ए बताया है, बाकी सारे लोग क्या बता रहे हैं फटाफट से बताइएगा दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए सिंपल सी बात है, अर्थ फॉल्ट है ना, तो ये जो शॉर्ट सर्किट करंट है क्या इसका कोई मुकाबला कर सकता है क्या? बिल्कुल भी नहीं है ना। तो शॉर्ट सर्किट करंट आपका ऑब्वियसली हमेशा ज़्यादा होगा अर्थ फॉल्ट से, तो अर्थ फॉल्ट करंट क्या होगा, लेस होगा। बेसिक अंडरस्टैंडिंग का क्वेश्चन था। Over heating of transformer may be due to, अच्छा देखो ओवर हीट, ट्रांसफार्मर अपना जो है क्या हो गया, गर्म हो गया, आग उबल रहा है, इसका क्या क्या रीज़न हो सकता है बताइए। आपके घर पे देखा होगा ना, आपके घर के बाहर ट्रांसफार्मर लगा है, सोचो उसमें एकदम फायर होने लगा, आग निकलने लगी है ना, तो उसके क्या क्या रीज़न हो सकते हैं, इस चीज़ को कभी सोचा है?
ट्रांसफार्मर पे अगर फॉल्ट हो रहा है, आपके आंखों के सामने जो वायर हैं वो जल रहे हैं, आपकी भावनाएं भी जल रही हैं क्योंकि आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं, तो यहाँ पे बताइए कि उसके क्या क्या रीजन हो सकते हैं, बताओ फटाफट से। मोस्ट वांटेड, स्वागत है आपका यहाँ पे, मोस्ट वांटेड तहे दिल से स्वागत है भाई। आइए यहाँ पे अपना पार्टिसिपेट कीजिएगा, आपके आने से और चार चांद लग जाएंगे चैनल में। चलिए तो इसी बात पे फटाफट से यहाँ पे आंसर की धमाकेदार शुरुआत करो। तो अब ये ज़्यादा हो गया मोस्ट वांटेड, ये कुछ ज़्यादा था है ना। चलो शांति में आंसर बताओ। और यहाँ पे दुर्गा ने ऑप्शन डी बताया है, पिपलेश ने ऑप्शन डी बताया है, गणेश ने ऑप्शन डी बताया है, सब लोगों ने एक तरफ से ऑप्शन डी बताया है और इस बार सब लोग एकदम सही डायरेक्शन में गए। तो overload, short circuit and failure of cooling system, तो आपके ये सारे क्या है, that is the cause of the overheating in the transformer. चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आ जाइएगा। In an alternator relay protection is absolutely necessary against. क्या लगता है आपको, आपकी जो भावना है इसके बारे में क्या आ रही है? तो यहाँ पे आप शब्द पे ध्यान देना, क्या लिखा है, एब्सोल्युटली नेसेसरी, इस शब्द पे ध्यान देना है ना, भावनाओं में मत बह जाना, शब्द पे ध्यान देना। बताइए क्या होगा राइट ऑप्शन, फटाफट से बताइए। Thank you so much Pallavi, thanks a lot, thank you Sohini. चलिए बताइए यहाँ पे क्या होगा राइट ऑप्शन। जो हमारा अल्टरनेटर है, जनरेटर, जो कि क्या करता है, वोल्टेज को जनरेट करता है आपका, बताइए यहाँ पे क्या होना चाहिए, प्रोटेक्शन। भाई प्रोटेक्शन मतलब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है ना। तो यहाँ पे देखो दोस्तों, ओवर करंट हो गया, फील्ड वाइंडिंग हो गया, स्टेटर वाइंडिंग फॉल्ट हो गया आपको। अब देखो अगेन यहाँ पे जो आर्मेचर है आपका, आर्मेचर वाइंडिंग, तो आर्मेचर जो वाइंडिंग है आपका, यहाँ पे वोल्टेज जनरेट होगा, आपको पता ही कि ये वोल्टेज को कैरी करता है, वोल्टेज जनरेशन, ठीक है। अब यहाँ पे 11 केवी हो सकता है आपका, 22 केवी हो सकता है या 33 केवी हो सकता है आपका, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये जो आपका बहुत ज़्यादा हाई वोल्टेज होता है आपका, है ना, और यहाँ पे जो स्टेटर है आपका, दैट इज यहाँ से आउटपुट ले रहे हो डायरेक्ट, कहाँ ग्रिड से कनेक्टेड होता है। तो जो स्टेटर वाइंडिंग है इसके लिए हम एब्सोल्युटली नेसेसरी यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, जो रिले है उसको यूज़ करते हैं, सो दैट आपका अगर फॉल्ट होता है तो हमारा जो टर्मिनल है वो, सॉरी, जो आपका आर्मेचर है वो जलने से बच जाए, क्योंकि आर्मेचर वाइंडिंग बहुत आपका हैवी वाइंडिंग होता है in case of synchronous alternator. While चलिए तब तक आप अगले क्वेश्चन का आंसर बताइए। और जो रोटर होता है वो क्या करता है, फील्ड वाइंडिंग को कैरी करता है, तो रोटर आपका लाइट होता है आपका। बेसिकली फील्ड वाइंडिंग का काम क्या है, to produce the exciting flux. चलो तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सात का आंसर यहाँ पे देखो, एक तरफा क्वेश्चन नंबर सिक्स का एक तरफा गलत दिया है।
चलिए फटाफट से बताइए क्या होगा right option. Question number seven, Buchholz relay in oil circuit, sorry in oil immerse transformer provide protection against. भाई देखिए इस रिले का बात किया जा रहा है। सबसे पहले तो मतलब जब इस रिले को मैंने पहली बार पढ़ा तो नाम ही नहीं मतलब इसको बोलना आता था। ये क्या मतलब बोल रहा है सर आप पी डब्ल्यू एम, ये क्या है, पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन क्या बोल रहा है भाई? तो यहाँ पे प्रखर ने ऑप्शन डी बताया है, अभिमन्यु ने ऑप्शन डी बताया है और आकांक्षा ने ऑप्शन ए बताया है। तो यहाँ पे देखिएगा, Buchholz relay in oil immerse transformer provide protection against, तो यहाँ पे हमारा सही जो ऑप्शन होगा वो डी ऑप्शन होगा आपका। इंसुलेशन फेल्योर ऑफ बाइंडिंग ये भी बताता है, कोर हीटिंग इसको भी बताता है आपका, fall of the oil level इसको भी बताता है। बेसिकली अगर इन तीनों की मैं बात करूं तो ये क्या है आपके इंटरनल फॉल्ट, इंटरनल फॉल्ट है आपके ये। और जो बुचहोल्ज रिले है गाइज वो क्या करता है, बुचहोल्ज रिले प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है किसके against, internal fault in the transformer. और यहाँ पे आपका जो बुचहोल्ज रिले है वो कैसा है, एक आपका गैस ऑपरेटेड आपका रिले है आपका, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट पे आ जाइए। In case of slow developing fault in a transformer the Buchholz relay, ये आपका जो एमपी JE में पूछा जा चुका है, बताइए क्या होगा राइट ऑप्शन, फटाफट से बताइएगा। नहीं नहीं आ, नहीं यार, नहीं भाई यार, यहीं से शुरुआत की है। मेरा जो कैरियर है वो अड्डा से ही शुरू होता है आपका, ठीक है। हो सकता है कभी ऑफलाइन किसी कोचिंग में पढ़ाते हो आपने देखा हो, पी डब्ल्यू पी डब्ल्यू के कोचिंग वोचिंग में मैं नहीं था। नहीं भाई फिजिक्स वाला <laughs> नहीं नहीं भाई फिजिक्स वाला मैं बिल्कुल नहीं पढ़ाता हूँ यार। चलो यहाँ पे फटाफट सब इस पर फोकस करो। तो किशोर ने ऑप्शन सी बताया है, श्वेता ने ऑप्शन ए बताया है, प्रमोद ने ऑप्शन ए बताया है, गणेश अरबाज ऑप्शन सी बता रहे हैं, आकांक्षा ऑप्शन सी बता रही है और गणेश अभिमन्यु ऑप्शन सी बता रहे हैं। So in case of slow developing fault in transformer the Buchholz relay. अब क्या बोलूं मैं, मतलब इतने गलत आंसर दे रहे हो। और जो क्वेश्चन है ना, एक आपका बेसिक लेवल का क्वेश्चन है। जितने भी यहाँ पे स्विच गियर एंड प्रोटेक्शन के क्वेश्चन कर रहे हैं, बेसिक लेवल के क्वेश्चन है। इस सबसे एक बात तो क्लियर होती है कि आपका जो बेसिक है स्विच गियर एंड प्रोटेक्शन का वो बहुत ही कमजोर है आपका।
बहुत ही कमजोर है आपका सच में यार, मतलब बहुत ही बेसिक लेवल के क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं और आप लोग धड़ाम से मतलब एक तरफ से गलत बताए जा रहे हो। बहुत ही बेसिक लेवल का ये स्विच गियर एंड प्रोटेक्शन है। अरे भाई यहाँ पे देखिए स्लो डेवलपिंग फॉल्ट, डेवलपिंग आपका फॉल्ट धीरे धीरे डेवलप हो रहा है, फॉल्ट हुआ भी नहीं है। फॉल्ट क्या हो रहा है आपका, हुआ भी नहीं है, सिर्फ डेवलप हो रहा है। तो जब फॉल्ट डेवलप हो रहा है तो यहाँ पे क्या कर देगा, एक जो साउंड है उसका अलार्म करने लगेगा, ना कि ट्रिप करेगा सर्किट ब्रेकर का। ट्रिप कब करेगा सर्किट ब्रेकर का, जब फॉल्ट होगा, फॉल्ट होगा यहाँ पे, ठीक है। अब ठीक है ना दोस्तों, फॉल्ट होगा तब ट्रिप करता है आपका, जब सर्किट में से करंट फ्लो होने लगेगा। यहाँ पे स्लो डेवलपिंग, फॉल्ट आपका डेवलप हो रहा है। ये जो रीडेबिलिटी है ना क्वेश्चन की, यार इसको सुधार लो, नहीं तो लेने के देने पड़ जाएंगे। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो कि शब्द क्या है ना, शब्दों की गहराई, जैसे शब्दों की गहराई है ना, जैसे क्या होता है कि जब म्यूज़िक आप सुनते हो जब आप नॉर्मल कंडीशन में हो तो उसको एंजॉय करते हो, लेकिन जब आपके अंदर फॉल्ट कंडीशन होता है तब किसी सॉन्ग को सुनते हो, अब डिपेंड करता है कि वो आपका फॉल्ट कैसा है आपका, है ना, तब आप जो शब्द है ना, शब्दों की इंपॉर्टेंस समझते हो। तो इसी तरीके से भाई यहाँ पे शब्दों की इंपॉर्टेंस को समझो कि क्या बोला जा रहा है। क्वेश्चन नंबर नाइन पे आ जाओ फटाफट से गाइज, गर्दा उड़ा दो एकदम, रुकना नहीं है, फायर कर दो। चलो बताओ फटाफट से क्या होगा। चलिए बताइए क्या होगा राइट ऑप्शन। अरे प्रखर ध्यान मत दो, ध्यान मत दो, I know all those things. हाँ चलो ध्यान मत दो, यहाँ पे क्वेश्चन पे क्वेश्चन पे फोकस करो फटाफट से। For the proper protection of power system the operating time of relay should be, क्या होना चाहिए? तो यहाँ पे भूपेश ने ऑप्शन अच्छा डिलीट कर दिया, देख भी नहीं पाया। आकांक्षा और श्वेता ने ऑप्शन बी बताया है, किशोर ने ऑप्शन बी बताया है, भूपेश ने ऑप्शन बी बताया है, बाकी सारे लोग क्या बता रहे हो? अरे यार एक बार पहले सेशन को लाइक तो करो, इतने सारे लोग देख रहे हैं, इतने कम लाइक्स हैं, फटाफट से एक बार सेशन को प्यार से लाइक कर दीजिएगा। और यहाँ पे संतराम ने ऑप्शन बी बताया है, गणेश ने ऑप्शन बी बताया है। तो यहाँ पे देखिए सारे लोगों ने ऑप्शन बी बताया है, किसी ने ऑप्शन सी बताया है यहाँ पे। So option B is the right option है ना। तो यहाँ पे देखिए बेसिकली थ्री साइकिल जो है आपको लगते हैं फॉल्ट को क्लियर करने में, ठीक है। तो लेकिन अगर देखा जाए तो फॉल्ट जो है आपका लेस देन वन सेकेंड में क्लियर हो जाना चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन पे आ जाइए। The bus bar protection means, so what do you mean bus bar? Bus bar से क्या समझते हो? तो देखो यहाँ पे कोई एक ये बस बार है आपका आर वाई बी, ठीक है, ये आपका बस बार है। और यहाँ से डिफरेंट डिफरेंट आपने क्या निकाल रखे, फीडर निकाल रखे। अब देखो जो बस बार है ना, बस बार आपका वो आपका ग्रिड है आपका, इसको पावर ग्रिड बोल सकते हैं, जहाँ का वोल्टेज और फ्रिक्वेंसी हमेशा क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है।
Doesn't matter how much reactive power or real power drawn from it or supplied from it, मतलब कितना यहाँ पे आप रियल और रिएक्टिव पावर सप्लाई कर रहे हो या फिर क्या कर रहे हो, यहाँ से विड्रॉ कर रहे हो, उस पर डिपेंड नहीं करेगा दोस्तों। वोल्टेज और फ्रिक्वेंसी हमेशा क्या रहेगा, ग्रिड का कांस्टेंट रहेगा। तो बताइए इसी बार पे क्या राइट ऑप्शन होगा, फटाफट से बताइए यहाँ पे। तो प्रखर ने ऑप्शन ए बताया है, अच्छा टेंथ पे आओ यार फटाफट से। भूपेश ने ऑप्शन डी बताया है, प्रमोद ने ऑप्शन डी बताया है, गणेश ऑप्शन डी बता रहे हैं, गजब, बहुत सही। तो आपका जो डी ऑप्शन है वो बिल्कुल सही ऑप्शन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे फटाफट से क्वेश्चन नंबर 11 पे आ जाइए। The number of pilot wire required for the protection dot dot dot, क्या होगा यहाँ पे, ट्रांसले रिले, क्या लिखा है, ट्रांसले। अच्छा चलो यहाँ पे शॉर्ट ट्रिक बता देता हूँ कि जो ट्रांसले रिले है इसी को क्या बोलते हैं, percentage of differential relay, differential relay, ठीक है। चलिए अब बताइए फटाफट से क्या होगा राइट ऑप्शन, बिट फास्ट फटाफट से बताइए क्या होगा राइट ऑप्शन। तो यहाँ पे आ, अच्छा क्वेश्चन नंबर 11 पे आओ फटाफट से, लैग कर रहा है क्या चैट, फटाफट से भाई क्वेश्चन नंबर 11 का गर्दा उड़ा दो। तो यहाँ पे आकांक्षा ने ऑप्शन सी बताया है, किशोर ऑप्शन डी बता रहे हैं, प्रमोद अपना ऑप्शन ए बता ए बता रहा है, अभिमन्यु अभिमन्यु ऑप्शन 11 का सी बता रहे हैं। तो यहाँ पे अभी तक राइट ऑप्शन देखिए किसका आया है, अभी तक तो किसी का नहीं आया। चलिए फटाफट से मैं इसको रिले को बना देता हूँ एक बार। चलिए सो ये रहा आपका क्या, परसेंटेज डिफरेंशियल रिले या फिर ट्रांसले रिले। तो ये हमारा सी टी वन है और ये हमारा सी टी टू है, ये हमारा जनरेटर है, ये आपका क्या है ऑपरेटिंग कॉइल और ये क्या है आपका रिस्ट्रेनिंग कॉइल आर सी, ठीक है। अब ये जो आपको दिखाई दे रहा है ना यहाँ पे ये वर्टिकल पोर्शन, इसी को ही हम क्या बोलते हैं, पायलट वायर।
This is known as pilot wire. तो आपका एक ये पायलट वायर हो गया, एक ये पायलट वायर हो गया। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या आ गया हमारा, A is the right option. अब देखिए जो परसेंटेज डिफरेंशियल रिले है ये क्या है आपका, एक इनहेंस एडवांस वर्जन है किसका, ऑर्डिनरी डिफरेंशियल रिले का। क्योंकि ऑर्डिनरी डिफरेंशियल रिले में बहुत सारे आपने आ, कभी बताऊंगा कि क्या क्या वहाँ पे डिसएडवांटेज, तो उन डिसएडवांटेज को दूर करने के लिए हम यहाँ पे क्या यूज़ करते हैं, आपका रिस्ट्रेनिंग कॉइल यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे जो सारे डिसएडवांटेज थे ऑर्डिनरी डिफरेंशियल रिले के वो दूर हो जाते हैं। तो यहाँ पे पायलट वायर कितने होंगे, दो पायलट वायर होंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आ जाइए फटाफट से। As compare to the station equipment क्या होगा फॉल्ट यहाँ पे, बताओ फटाफट से। ओहो ये देखो एक तरफा आंसर डिलीट कर दिए, मैं मतलब यहाँ बोर्ड पे पढ़ा रहा हूँ तो एक तरफा आंसर डिलीट कर दिए, गलत बात है ये, हाँ ऐसा नहीं करते हैं बिल्कुल भी। आप लोग गुड स्टूडेंट है ना। आ, देखो यहाँ पे एक तरफा बस आंसर डिलीट करते रहो, यही करो। चलो बताओ फटाफट से राइट ऑप्शन क्या होगा as compare to the station equipment. Question number twelfth का क्या आंसर होगा भाई, गर्दा उड़ा दो फटाफट से, इसका बचना नहीं चाहिए। बहुत ही प्यारा सा सुंदर सा क्वेश्चन है, बिल्कुल होता है ट्रांसमिशन लाइन में। अभी आगे क्वेश्चन देखो प्रखर, इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे अभी, देन वी विल डिस्कस. तो किशोर ने ऑप्शन यहाँ पे बी बताया है, ट्वेल्थ का बता रहे हो क्या, बताइए फटाफट से बताइए। तो यहाँ पे भूपेश ऑप्शन ए बता रहे हैं और जयेश जयेश ऑप्शन बी बता रहे हैं, श्वेता ने ऑप्शन बी बताया है, बाकी सारे लोग क्या बता रहे हैं फटाफट से बताइए। अरबाज ने ऑप्शन बी बताया है, अभिमन्यु ऑप्शन बी, आकांक्षा ने ऑप्शन बी बताया है। तो यहाँ पे देखें बिल्कुल सही बात है। देखो भाई कि as compare to the station, तो स्टेशन पे क्या होता है आपका प्रोटेक्शन होता है। अगर किसी स्टेशन को आपने देखा हो तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन होता है। अब जैसे जैसे स्टेशन से दूर जाते जाओगे तो जो आपके नेचुरल फिनोमिना है, नेचुरल जो अभिक्रियाएं हैं भैया वो बहुत ज़्यादा होंगे, जैसे कि आंधी आना, तूफान आना, कभी पेड़ को काट के गिरा दिया, तो यहाँ से क्या होता है, जो ट्रांसमिशन लाइन होती है, तो transmission line subjected to most of the natural phenomenas, तो इसीलिए यहाँ पे ट्रांसमिशन लाइन पे फॉल्ट ज़्यादा होंगे। तो जैसे जैसे स्टेशन से आपकी डिस्टेंस बढ़ती जाएगी, जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ेगा फॉल्ट की जो प्रोबेबिलिटी है ये भी क्या होता जाएगा, बढ़ती जाएगी, ये भी याद रखना, ठीक है। क्वेश्चन ये पूछा जा चुका है एमपीईबी में ही कि अगर आप ट्रांस जनरेटिंग स्टेशन से जैसे जैसे दूर भागते जाते हैं ना, इस तरीके से भाग रहे हो, तो बताइए फॉल्ट क्या होगा। जितना दूर भागोगे मुसीबत उतना ही आपके पीछे पड़ेगी, इसीलिए कभी भी भागना नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आ जाइए। Ideal scheme of protection of overhead line क्या होगा, बताओ फटाफट से, थोड़ा फटाफट से आंसर कीजिएगा, अभी काफ़ी क्वेश्चन है। आप लोग जैसे कह रहे थे सर ज़्यादा क्वेश्चन, तो ज़्यादा क्वेश्चन ही है आज।
तो यहाँ पे सोनम ने ऑप्शन डी बताया है, प्रमोद ने ऑप्शन बी बताया है, प्रखर ने ऑप्शन बी बताया है और गणेश ने ऑप्शन ए बताया। चलो फटाफट से क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आ जाइएगा। तो यहाँ पे देखिएगा ideal scheme of protection overhead line. तो देखिए जो ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन है आपका, इसका जो बेस्ट प्रोटेक्शन होता है ट्रांसमिशन लाइन का वो क्या होता है हमारा डिस्टेंस रिले होता है। क्या होता है? Distance relay. अब जो डिस्टेंस रिले है देखिए इसका जो ऑपरेटिंग प्रिंसिपल है वो क्या कहता है, तो यहाँ से जो फॉल्ट इंपीडेंस है इसको हम कैसे मेजर करते हैं, वोल्टेज अपॉन करंट से। तो यहाँ से अब जो Z है इसी को ही हम क्या लेते हैं, किलोमीटर जो डिस्टेंस है उसके इक्वल लेते हैं। So this is the impedance seen by the fault condition और फॉल्ट रिले। तो यहाँ से distance protection is the right option. Question number चौदह पे आ जाओ। The most serious voltage on the power system are those cause by insulation failure, lightning और रेजोनेंस और आर्सिंग ग्राउंड। तो यहाँ पे देखिएगा जो मोस्ट सीरियस वोल्टेज है ना, तो आपका ये जो लाइटनिंग है इसका 10 किलो एम्पियर का करंट होता है और वोल्टेज आई थिंक 11 केवी में एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा है, लेकिन बहुत ज़्यादा हाई वोल्टेज होता है। लाइटनिंग जो आसमान से बिजली गिरती है ना उसकी बात करें तो लाइटनिंग की वजह से सबसे ज़्यादा आपको हाई फॉल्ट देखने को मिलता है। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे आइए। The equipment use for the protection of power system against lightning surge. अब देखो ये जो लाइटनिंग सर्ज है ना ये पीछा नहीं छोड़ेगा। ये जो ट्रांसमिशन लाइन है ना, बरसात के मौसम में देखा इसमें धड़ाम से यहाँ पे क्या गिरा, बिजली गिरा इस पे, ठीक है। अब जैसे भाई इसके ऊपर ये लाइटनिंग आपका गिरा, वैसे ही क्या होगा, यहाँ पे जो ट्रांसमिशन लाइन है इसके अक्रॉस जो चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन है वो फैल जाएगा, जिसकी वजह से यहाँ पे जो सराउंडिंग एयर है इसका डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ फेल हो जाएगा, आपका line to ground fault immediately होने लगेगा। तो यहाँ पे हम क्या यूज़ करते हैं, लाइटनिंग स्क्रीन यूज़ कर सकते हैं, of course overhead ground wire ये भी यूज़ कर सकते हो, लाइटनिंग अरेस्टर ये भी यूज़ करते हो। So D is the right option. वैसे यहाँ पे जो बेस्ट प्रोटेक्शन है वो क्या है आपका, लाइटनिंग अरेस्टर है आपका। देखा होगा ना ऐसे गोल गोल आपके है ना इस तरीके से लाइटनिंग अरेस्टर लगे होते हैं सभी स्टेशन में। जैसे ही आप एंटर करोगे सबसे पहले आपको लाइटनिंग अरेस्टर दिखाई दे जाएंगे। तो और के यहाँ पे अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं पेड बैचेस के साथ, जहाँ पे मैं आपको स्ट्रेटेजिक मैनर में सारी तैयारी कराता हूँ, आपको टेक्निकल प्लस नॉन टेक्निकल दोनों की जो बेस्ट फैकल्टी है वो डील करेंगे आपके साथ में। अगर आपको टारगेटेड बैच लेना है एमपीईबी के लिए तो यहाँ पे कोड यूज़ कीजिएगा वाई फोर थ्री। जैसे ही आप इस कोड को यूज़ करेंगे मात्र आपको ये इतने में मिल जाएगा, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो डिस्काउंट है आपको इसी कोड पे मिलेगा। लेकिन अगर आप प्रिपेयर करना चाहते हैं सारे एग्जाम्स के लिए तो यहाँ पे Y four four Y four three three code use करना और यहाँ पे जो प्राइस है वो आपको 80 परसेंट से भी ज़्यादा डिस्काउंट मिल जाएगा। वाई महापैक, महापैक में देखिए क्या है, जितने भी कोर्स होते हैं वो के सारे के सारे क्या होते हैं, इंक्लूडेड होते हैं। तो इसमें टेस्ट सीरीज हो गया, लाइव प्लस रिकॉर्डेड क्लास, ये सारी जो फीचर्स है वो आपको मिल जाता है। तो अलग से फिर पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं रहती है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे आइए। The surge diverter protect the station equipment against, क्या होगा बताओ फटाफट से बताइए। यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या होगा।
आप लोग यहाँ पे कमेंट करते रहिएगा, मैं थोड़े से कम कमेंट ले पा रहा हूँ क्योंकि क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है इसलिए, है ना। बट आप लोग काउंट करते रहना, तो लास्ट में हम लोग क्या करेंगे, टॉपर टॉपर खेलेंगे। चलो तो यहाँ पे बताइए क्या होगा। The surge diverter protect the station, क्या होगा, direct lightning stroke and travelling wave. So दोनों ही आपके सही हैं, so C is the right option. So what is travelling wave, क्या समझते हो इससे? तो देखो जो ट्रैवलिंग वेव है दोस्तों, ट्रैवलिंग वेव क्या होते हैं आपके, एक तरीके का ट्रांजिएंट स्विचिंग वेव होता है। So what do you mean by transient switching wave, क्या होता है transient switching wave? Sudden change in the load condition. अगर देखिए लोड में सडनली चेंज हुआ आपका तो वोल्टेज और करंट क्या होंगे आपके, चेंज हो गए सडनली, उसी को ही हम क्या बोलते हैं, ट्रांजिएंट स्विचिंग वेव। इसका टाइम पीरियड काफ़ी कम होता है, बहुत ही शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए आते हैं और इसी को ही क्या बोलते हैं, नथिंग बट ट्रैवलिंग वेव्स। तो यहाँ से जो ट्रैवलिंग वेव्स हैं इसकी जो इंपॉर्टेंस है वो किस में आती है, जो आपका सर्किट ब्रेकर हो गया, रिले हो गया, इनको डिज़ाइन करने के लिए यहाँ पे ये काम किए जाते हैं, ठीक है। तो आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी। क्वेश्चन नंबर सत्रह पे आइए फटाफट से। <laughs> गणेश कह रहे हैं सर आप सच में घनघोर तरीके से लाजवाब पढ़ाते हैं। <laughs> थैंक यू गणेश, कमेंट बड़ा अच्छा था, है ना, घनघोर तरीके से, शब्द मतलब फेमस कर दिया आप लोगों ने। चलिए तो घनघोर तरीके से यहाँ पे आंसर बताइए। Under the normal operation lightning arrester conduct dot no current to earth. देखो यार इस क्वेश्चन को ना ध्यान से पढ़ना, शब्दों का यहाँ पे हेर फेर किया गया है, भावनाओं में मत बह जाना, अगर भावनाओं में बहे तो गलत हो जाएगा। हाँ अब अभी मुकेश क्या बोले, अभी एक बार जो फाइनल नोटिफिकेशन है उसको आने दीजिएगा, उसी के बाद हम लोग कुछ बात कर पाएंगे, है ना। चलिए भाई फटाफट से तो गर्दा उड़ा दीजिए यहाँ पे। तो प्रखर ने ऑप्शन सत्रह का ए बताया है और बाकी लोग क्या बता रहे हैं फटाफट से बताइएगा। किशोर ने ऑप्शन सी बताया है। मैं वेट कर रहा हूँ आप लोगों के आंसर का, क्योंकि इस क्वेश्चन का मुझे आंसर आप लोगों से देखना है, क्योंकि मुझे लग रहा है कि आप लोग कहीं भावनाओं में ना बह जाएं, तो मुझे आपकी भावनाओं को कंट्रोल करना है ना। तो अरबाज ने ऑप्शन सी बताया है, अभिमन्यु ने ऑप्शन सी बताया है और संत राम ने ऑप्शन ए बताया है, दुर्गा ने ऑप्शन सी बताया है। बाकी सारे लोग क्या बता रहे हैं फटाफट से बताइए।
सत्यम, हेलो सत्यम, कैसा है सत्यम भाई? बड़े लेट आए, टाइम से आया करो 11:40 AM पे। श्वेता ने ऑप्शन सी बताया। चलिए देखिए, तो कुछ लोगों ने ऑप्शन गलत बताया है जिसकी मुझे उम्मीद नहीं थी, इसलिए मैंने यहाँ पे कहा था कि जो शब्द है ना, इनकी भावनाओं को समझना, बह मत जाना। अब यहाँ पे साफ साफ लिखा है नॉर्मल कंडीशन। अरे जब नॉर्मल कंडीशन है तो नॉर्मल कंडीशन में इंसान हंसता खेलता गाता मुस्कुराता है ना, रोता थोड़ी ना है। तो जब यहाँ पे नॉर्मल कंडीशन है तो लाइटनिंग अरेस्टर क्या होंगे, चुपचाप से खड़े रहेंगे। लाइटनिंग अरेस्टर का काम क्या है, अब नॉर्मल कंडीशन में जब लाइटनिंग स्ट्रोक बिजली गिरती है उसको जो सर्ज है उसको डाइवर्ट किया जाता है ज़मीन के अंदर। तो यहाँ पे अंडर द नॉर्मल कंडीशन कोई भी करंट आपका कंडक्ट नहीं करेगा। अगर नॉर्मल कंडीशन में करंट कंडक्ट करने लगा तो सप्लाई पूरा डिस्टर्ब हो जाएगा हमारा। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 पे आइए। मर्ज प्राइस, ये जो merge price circulating current principle is, देखो मर्ज प्राइस नथिंग बट किसी को बोलते हैं परसेंटेज ऑफ डिफरेंशियल रिले, इसी को ही बोलते हैं। इसके ये बहुत सारे नाम हैं, परसेंटेज डिफरेंशियल रिले है, इसको मर्ज प्राइस, ट्रांसले रिले, ये सब बोलते हैं इसको, ठीक है। तो यहाँ पे बताइए क्या होगा राइट ऑप्शन। तो देखिए जो परसेंटेज डिफरेंशियल रिले है more suitable for generator, option is the right option, क्योंकि जो ट्रांसफार्मर है इसके आसपास हम लाइटनिंग अरेस्टर भी यूज़ करते हैं। The fault current of protection relay 3 kilo ampere and it has 50% percentage PSB, PSB मतलब plug setting board. The CT ratio आपको दे रखा है, calculate the plug setting multiplier, PSM पूछा गया है। तो भाई बता दो फटाफट से क्या राइट ऑप्शन होगा इस क्वेश्चन का, मैं थोड़ा वेट करूंगा। तो श्वेता ने ऑप्शन ए बताया है, दुर्गा ने ऑप्शन ए बताया है, अच्छा सॉरी अभी 18 का बता रहे हैं, मुझे लगा 19 का बता रहे हैं। चलिए फटाफट से कैलकुलेट कीजिएगा इसको, बिट फास्ट। तो जो प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर क्या होगा पीएसएम, फटाफट से बताओ यार, ये टाइम बड़ा जल्दी चला जाता है, क्या करूँ, है ना, कोई बात नहीं है, ये जो टाइम जल्दी चला जाता है ना, इसलिए रेडी रहना। सैटरडे को मैराथन होगा आपका, सैटरडे को क्या होगा आपका, मैराथन सेशन होगा, ठीक है। So be ready for this, marathon session होगा आपका, और ये जो होगा आपका टू टू थ्री आवर्स का, so be ready for this, okay. चलिए तो यहाँ पे गर्दा उड़ाते हुए 19 का ऑप्शन ए दिया है किसने, अभिमन्यु, प्रमोद, नितिन, नितिन ने ऑप्शन बी बताया है। बाकी लोग क्या ऑप्शन बता रहे हैं यार, फटाफट से बता दो जो भी बता रहे हो।
चलो देखो यहाँ पे तो प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर, तो प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर क्या होता है, fault current divided by I P K into C T ratio, ये होता है हमारा फॉल्ट करंट, है ना, सॉरी प्लग सेटिंग मल्टीप्लायर। तो फॉल्ट करंट कितना दे रखा है आपको, थ्री किलो एम्पियर है, so ten to the power three. अब जो पिकअप करंट होता है वो क्या होता है, पर P S B setting that is point two into C T secondary current, तो सेकेंडरी करंट क्या है आपका फाइव एम्पियर, ठीक है, इंटू सी टी रेशियो, तो सी टी रेशियो कितना दे रखा है आपका चार सौ बाई फाइव, तो कितना हो गया आपका एटी हो गया। इसको सॉल्व कर लीजिए, कितना आ जाएगा आपका फिफ्टीन आ जाएगा। So B is the right option. तो आगे बढ़ो फटाफट से, और ये टेलीग्राम चैनल है इसको फटाफट से ज्वाइन कर लेना, अभिनेश सिंह सर्च करो, आगे ऑफिशियल लिखा होगा, यहाँ पे आपको इसका जो पीडीएफ है एक्सप्लेनेशन का ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे आई फटाफट से। For very long high voltage transmission line the system of over current protection used क्या होगा बताइए। तो देखो यहाँ पे जो लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन है, टाइम ग्रेडेड जो रिले होते हैं वो भी यूज़ किए जाते हैं, पायलट वायर सिस्टम ये भी यूज़ किया जाता है, distance protection, sorry none of the above, अलग ही क्वेश्चन को पढ़ लिया, भावनाओं में लगता है मैं भी बह गया। तो वैसे देखिए यहाँ पे जो बेस्ट प्रोटेक्शन है वो कौन सा हमारा डिस्टेंस प्रोटेक्शन है, जैसे कि हमने अभी डिस्कस भी किया था कि जो डिस्टेंस प्रोटेक्शन है ट्रांसमिशन लाइन के लिए, this is the best protection. तो यहाँ पे देखिए the over over voltage in a power system may be cause due to, क्या होगा, ओवर वोल्टेज की बात की जा रही है ना, over voltage, over voltage flash over voltage, जिसकी वजह से स्पार्क होने लगता है। मैराथन क्लास का टाइम यही रहेगा ग्यारह चालीस ए एम, है ना, यही टाइम होगा मैराथन का, यही टाइम होगा आपका मैराथन सेशन का, ठीक है। अभी मैं उसके ऊपर एक वीडियो बना के अलग से आपको समझा दूंगा सारी चीज़ें। चलिए तो फटाफट से बताइए जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए, ओवर जो वोल्टेज है आपका पावर सिस्टम में वो आपका लाइटनिंग की वजह से हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी। So D is the right option. Question number twenty two पे आइए, differential relay are use to protect the equipment against. तो देखिए जो डिफरेंशियल रिले है आपका ये किसके लिए यूज होता है, यूनिट प्रोटेक्शन के लिए यूज होता है। किसके लिए, यूनिट प्रोटेक्शन। तो what is unit protection? दो टाइप के प्रोटेक्शन होते हैं, unit protection and non unit protection. Unit protection आपका वो प्रोटेक्शन होता है जो स्मॉल स्पेस, स्मॉल जो स्पेस है या फिर जो अपने ही यूनिट में क्या करे, फॉल्ट को डिटेक्ट करे, या फिर ओन यूनिट, ओन यूनिट में क्या करे, आपका जो फॉल्ट है ना, फॉल्ट को डिटेक्ट करे, तब ये क्या कहलाता है हमारा यूनिट प्रोटेक्शन। और नॉन यूनिट प्रोटेक्शन क्या होगा, अगर जो रिले हमारा फॉल्ट डिटेक्ट करता है आउटसाइड the reach, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, नॉन यूनिट प्रोटेक्शन। अब देखिए जो यूनिट प्रोटेक्शन है इसके लिए हम क्या यूज करते हैं, डिफरेंशियल रिले। और तो आपका जो यूनिट प्रोटेक्शन इसी में क्या आ जाता है, इंटरनल फॉल्ट आ जाते हैं। तो C is the right option.
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पे आओ। Directional over current protection consist of. तो देखिए दो तरीके के आपके रिले होते हैं, एक होता है ओसी और एक होता है डीओसी। ओसी का मतलब होता है non directional over current relay और डीओसी का मतलब होता है डायरेक्शनल ओवर करंट रिले। अब जो non directional over current relay होता है ये किसी भी डायरेक्शन में जो फॉल्ट की करंट है ना उसको डिटेक्ट कर लेता है, मैटर नहीं करता। डायरेक्शनल जो रिले है इसके लिए क्या होना चाहिए, फॉल्ट करंट की डायरेक्शन आपको पता होना चाहिए, तभी ये रिले क्या करेगा, आपका काम करेगा। तो देखो जो डीओसी होता है ना, DOC is consisting of two unit, एक ओसी और एक आपका डीओसी। इसमें दो यूनिट हम लगाते हैं। अगर मान लीजिए यहाँ पे ओसी अगर फेल हो जाता है या फिर डीओसी फेल हो जाता है हमारा, तो जो ओसी है वो कैसे काम करता है, एज ए बैकअप प्रोटेक्शन की तरह काम करता है, ठीक है। चलिए सो यहाँ पे अभिरुचि, अभिमन्यु ऑप्शन, सब लोगों ने ऑप्शन सी बताया है। भाई आ, सारे लोग प्रॉपर रहा करो सेशन में। कंटिन्यूटी देखो मैं आपको हमेशा समझाता हूँ ना, कंटिन्यूटी बना के रखो। तो कुछ लोग जैसे आप आज का सेशन देख लिए, कल का मिस कर दिए, या तो हो सकता है आप ऑफलाइन देख लेते हो, लेकिन सेशन में कंटिन्यूटी बना के रखेंगे, ठीक है अभिरुचि, तभी आपका जो सिलेक्शन है वो हो पाएगा। जैसे कि यहाँ पे कुछ लोगों की अगर बात करूँ, जैसे दुर्गा, संतराम, श्वेता, प्रमोद, दीपक, ये हमेशा मैंने देखा है कि आ, सेशन में रेगुलर रहते हैं और मोस्टली सही आंसर करते हैं नाइन्टी परसेंट से अबव। तो कंटिन्यूटी आपकी वो की है जो मतलब किसी भी एग्जाम में आपको सफलता दिला सकता है, ठीक है। चलो तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे आ जाइए। Overhead line can be protected by, बताइए क्या होना चाहिए यहाँ पे, फटाफट से बताइए। Overhead line can be protected by, तो इंस्टेंटेनियस ओसी, अरे ठीक है सारे ही ऑप्शन सही है आपके, है ना, ए बी सी सभी सही है, तो D is the right option. Question number twenty five पे आ जाइए। The protection against direct lightning stroke, direct lightning stroke है ना, बिजली गिरा आपका ट्रांसमिशन लाइन के ऊपर, क्या करोगे अब यहाँ से बताइए, क्या यूज करना चाहोगे आप, फटाफट से बताइए। ये जो लाइटनिंग स्ट्रोक है आपका लाइन के ऊपर गिरा, आप क्या यूज करना चाहोगे यहाँ पे? सब ठीक है, नो इशू। तो यहाँ पे एक तरफ से ऑप्शन डी दिया है सब लोगों ने, दुर्गा, प्रखर, श्वेता, संतराम। अच्छा अभी ट्वेंटी फाइव पे आए नहीं हो आप लोग, तो ट्वेंटी फाइव का ऑप्शन दुर्गा ने सी बताया है, नितेश ने ऑप्शन सी बताया है, Abhimanyu option C, Ganesh option C, Prakhar option C, सब लोग ऑप्शन सी बता रहे हैं यहाँ पे, लेकिन गणेश ने ऑप्शन बी बताया है सबसे हटके। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही है। आपका लाइटनिंग के साथ साथ में जो ग्राउंड वायर है ना, इसको भी आप यूज़ कर सकते हो, किसके लिए, प्रोटेक्शन के लिए, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 26 पे आइए फटाफट से। For protection against low voltage high frequency oscillation we use, क्या यूज करेंगे? तो देखिए what do you mean by the high frequency oscillation, high frequency oscillation. तो यहाँ पे देखिए एक आपके ऐसे थ्रेड्स हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, डायनामिकली जो सिस्टम है उसको अनस्टेबिलिटी बोलते हैं। डायनामिकली मतलब आपके जो रोटर के मोशन है ना उसमें ऑसिलेशन आ जाना, एक तरीके से ऐसे मान लीजिएगा इस तरीके से आपके क्या आते हैं, ऑसिलेशन आते हैं सिस्टम के अंदर, ठीक है। ये आपके क्या है, ऑसिलेशन आ रहे हैं, ऑसिलेशन। अब यहाँ पे जो ऑसिलेशन है आपके, ऑसिलेशन की वजह से जो रोटर है आपका, रोटर की जो डायनामिक्स है वो गड़बड़ा जाएगी, है ना। तो यहाँ से जो ऑसिलेशन है इसको कांस्टेंट करने के लिए या फिर इसको रिमूव करने के लिए हम क्या यूज़ कर सकते हैं, कैपेसिटर भी यूज़ कर सकते हैं, जो सर्ज एब्जॉर्बर है उसको भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे वोल्टेज स्टेबलाइजर भी यूज़ कर सकते हो। सो आपका C option is the right option. 27 पे आ जाइए, distance protection scheme is use for the protection of, किस क्या होगा राइट आंसर? अच्छा ये तो हम लोग कर चुके हैं ना, डिस्टेंस प्रोटेक्शन ट्रांसमिशन लाइन, तो no need of explanation. Last question है आज का, for the protection of power system against travelling waves be use, क्या होगा? फटाफट से बताइए क्या होगा राइट ऑप्शन। वैसे अभी काफ़ी पढ़ चुके हैं तो आप बता सकते हैं, इसका ऑप्शन खुद से बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 पे आ जाइए फटाफट से। चलिए बताइए क्या होगा right option for the protection of power system against the travelling wave. तो ट्रैवलिंग वेव क्या होते हैं ये देखो मैंने आपको समझा दिया कि जो ट्रैवलिंग वेव है वो क्या होते हैं, नथिंग बट आपका जो ट्रांजिएंट होता है वो आपके वेव होते हैं आपके। तो श्वेता ने ऑप्शन ए बताया है, दुर्गा ने ऑप्शन ए बताया है, प्रखर और किशोर ने ऑप्शन बी बताया है। तो यहाँ पे देखो समझाने के बाद भी गलत बताए हो, अब किसने गलत बताया इसके लिए तो इंतज़ार करना पड़ेगा ना कि किशोर और संतराम गलत है या फिर सॉरी या फिर बाकी लोग गलत है ना। तो फटाफट से सारे लोग आंसर बताइए, फटाफट से बताइए क्या होगा राइट ऑप्शन, बिट फास्ट। तो यहाँ पे चलिए मैं ही बता देता हूँ। तो अभी तो देखो बताया था सर्ज डाइवर्टर, अर्थिंग स्क्रीन कभी यूज़ करेंगे क्या? बिल्कुल नहीं है। किसके लिए होता है? लाइटनिंग सर्ज के लिए यूज़ होगा। ओवरहेड ग्राउंड वायर दोनों ही किसके लिए यूज़ होते हैं आपके? लाइटनिंग सर्ज के लिए यूज़ होते हैं। तो बचा क्या आपका? सर्ज डाइवर्टर है ना। तो option B is the right option. चलिए अब बताइए फटाफट से कितने मार्क्स हैं आपके, मतलब मार्क्स मत बताइए, कितने क्वेश्चन सही हैं आउट ऑफ 28। तो यहाँ से हम लोग topper of the day define करके फिर शाम के सेशन में मिलते हैं। तो फटाफट से बता दीजिएगा कैसा लगा सेशन आपको, अगर मज़ा आया हो तो सुंदर से कमेंट करके बता दीजिएगा, और इसके अलावा भी कोई फीडबैक हो तो वो भी बता सकते हैं, उनका तहे दिल से स्वागत है। और I always said कि क्या होता है, फीडबैक इंप्रूव द स्टेबिलिटी। तो बता दीजिए फटाफट से। और देखो भाई शाम को जो क्लास है वाईटी की वो 6 पीएम पर है। मैं देखता हूँ कि आप लोग वहाँ पे नहीं आते हैं। वहाँ पे बेस्ट एमसीक्यू डिस्कस किए जा रहे हैं ऑल AE JE के लिए, best MCQ all AE JE, जितने भी आपके AE JE के एग्जामिनेशन है वहाँ पे 6 पीएम की क्लास पे डिस्कस किए जा रहे हैं। तो भाई देखो दो दो क्लास आपके लिए यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट में रखी गई है। चलिए तो फटाफट से बताइए। हाँ, श्वेता के 24 हैं, प्रखर कुशवाहा 23 हैं, बाकी लोग बताइए भाई क्या कहते हैं आप लोग। अब ईमानदारी से बताना, अगर आप लोग मुझे थोड़ा बहुत भी मानते हो तो ईमानदारी से बताना यार, चीटिंग कतई मत करना। प्रखर पहले आपने बताया 23, now 26, Santram 21। अदरवाइज मैं यहाँ पे चेक कर लूँगा, कोई भी प्लीज़ गलत मत बताना। हाँ, अगर आप लोग बाकी मानते हो कि सर अच्छा पढ़ाते हैं, सारी चीज़ें बढ़िया हैं, तो गलत मत बताना बिल्कुल भी। तो यहाँ पे प्रखर ने 26 बताए हैं और श्वेता 24 पर है, प्रमोद 20 पर है। बाकी सारे लोग बताएं फटाफट से भाई, जल्दी करो यार, फिर टाइम हो रहा है। चलिए बाकी कोई नहीं बता रहा है तो फर्स्ट पोजीशन यहाँ पे कौन आ रहा है, प्रखर। और जो सेकंड पोजीशन है उस पर कौन है, श्वेता। और थर्ड पोजीशन पर कौन है, अभी थर्ड पोजीशन खाली है आपकी, फटाफट से बताइए। तो यहाँ पे 21 पे संतराम है और 20 पे प्रमोद है। तो चलिए नहीं बता रहे तो मैं यहाँ पे डिफाइन कर देता हूँ। सो दैट्स वेरी गुड. यहाँ पे जिस तरीके का स्कोर है प्रखर एंड श्वेता का, दैट्स वेरी अप्रिशिएबल। संतराम आपका भी बहुत सही स्कोर है। तो 20 प्लस जिसका भी स्कोर है वो अच्छा कैटेगरी में है आपका, ठीक है, क्योंकि जो क्वेश्चन थे वो काफ़ी बेसिक लेवल के थे, बहुत ज़्यादा एडवांस लेवल के नहीं थे। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ पे आपको 20 प्लस तो सही करने ही होंगे, इनफैक्ट 25 प्लस सही होने चाहिए थे, बहुत ही बेसिक अंडरस्टैंडिंग के क्वेश्चन थे आपके, ठीक है। तो गाइस चलिए फटाफट से बता दीजिएगा कैसा लगा सेशन, मज़ा आया कि नहीं आया, फटाफट से कमेंट करके सुंदर सा कमेंट करके बता दो। और सेशन अच्छा लगा हो, प्यारा लगा हो तो लाइक और शेयर कर देना, जहाँ से इसका जो बेनिफिट है भाई सब लोग इसका बेनिफिट ले पाएँ। ये Abhimanyu T Q, thank you है ना यार, मतलब क्या शॉर्ट वर्ड यूज़ करते हो। जैसे कल ऑफिस की बात थी तो आ, मतलब ऐसी बात हुई तो वहाँ पे लिखा ए एस।
A S S P. तो मैंने कहा ये क्या होता है ए एस एस पी, मुझे लगा शायद ये यूट्यूब से रिलेटेड कोई टर्म होगा। तो बाद में सी साइड की sir as soon as possible, मैंने कहा गजब, मतलब मौज कर दी, कुछ भी मतलब वर्ड बना लिए गए हैं। मैं काफ़ी सोच में पड़ गया कि ये यूट्यूब या फिर टेक्नोलॉजी से कौन सा रिलेटेड टर्म है ए एस एस पी। तो फिर बाद में वो बोलता है कि नहीं सर ये एज सुन एज पॉसिबल है आपका। तो इस तरीके से आप लोग भी मतलब गजब ही करते हो। एनीवे सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much Shweta, thank you so much Durga, thanks Prakhar, thanks Pramod, thank you so much Kishore. चलिए तो कल मिलेंगे हम लोग इसी टाइम पे मॉर्निंग में, और शाम को जो सेशन है भूलना मत, कितने बजे, छः बजे। तब तक के लिए अच्छे से रहिएगा और अच्छे से पढ़ाई करते रहिएगा। So thank you so much and take care all.